नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक नए वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आप Redmi के किसी फ़ोन में, redmi Note 10 में या 10s में या 10T में आप डेटा यूजेज की सेटिंग कैसे कर सकते हैं। डेटा यूजेज की सेटिंग करने के लिए आपको करना क्या होगा कि जिस ऐप के रिगार्ड आप करना चाहते हैं ना, तो उस ऐप के रिगार्ड आप यहाँ पे उस ऐप पे क्लिक करेंगे, ऐप इन्फो पे जाएंगे, डेटा यूजेज पे जाएंगे। अब यहाँ से भी आप मैनेज कर सकते हैं कितना डेटा कंजप्शन हुआ। यहाँ पे मोबाइल डेटा बंद कर सकते हैं, बैकग्राउंड डेटा बंद कर सकते हैं, बैकग्राउंड में डेटा कंजप्शन नहीं होगा। तो जो ऐप ज़्यादा डेटा कंजप्शन करता है उसके लिए ये कर सकते हैं, या फिर वो ऐप अगर इंटरनेट पे एक्सेस नहीं हो पा रहा है, मोबाइल नेटवर्क पे नहीं चल रहा है, तो इसके लिए होता है। प्रॉपर सेटिंग के लिए आपको क्या करना होगा, ऐसे सेटिंग पे चले जाना होगा और सेटिंग पे जाने के बाद कनेक्शन एंड शेयरिंग पे जाना होगा। इसके बाद डेटा यूजेज का ऑप्शन दिख जाएगा। अब डेटा यूजेज में आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको बहुत सारे ऐप देखने को मिल जाते हैं। तो जैसे कि ये देख सकते हैं, ये रहा। तो शॉर्ट बाई आप कर सकते हैं, wifi usage, mobile data usage, यानी कि मोबाइल डेटा यूजेज का मतलब हो गया है आपका जो सिम का नेट होता है, और वाईफाई यूजेज के हिसाब से भी आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं। तो फिलहाल मैं मोबाइल डेटा यूजेज के हिसाब से बता देता हूँ। तो यहाँ पे बहुत सारे ऐप होते हैं जो कि आपके ज़रूरत के नहीं होते हैं। तो जैसे कि मान के चलो यहाँ पे एम आई डॉक व्यूअर है, तो अगर मुझे इसके लिए मोबाइल डेटा बंद करना है तो मैं ऐसे बंद कर सकता हूँ इसके लिए, या बैकग्राउंड डेटा बंद कर सकता हूँ, यानी कि जब मैं इस ऐप को स्टार्ट करूँ स्क्रीन पे दिखे तभी ये डेटा के यूज करे, बैकग्राउंड में यूज ना करे, है ना। इसी तरह से और भी ऐप्स के रिगार्ड्स आप कर सकते हैं। जैसे कि मान के चलो फ़ोटोज़ है और इसके लिए मुझे डेटा बंद करना है तो मैं इसे बंद कर सकता हूँ और बैकग्राउंड डेटा यहाँ से बंद कर सकता हूँ, है ना। अब आ, अगर इसी तरह से सिमिलरली आपको वाईफाई यूजेज को भी अगर बंद करना है, इनेबल करना है, डिजेबल करना है किसी भी ऐप के रिगार्ड्स तो कर सकते हैं। तो यहाँ पे जितने भी सिस्टम में ऐप्स होते हैं सारे के सारे ऐप देखने को मिल जाते हैं। और आपको लगता है कि जैसे कि मान के चलो ये डुओ है, मैं इस्तेमाल नहीं करता, तो आप इसको नॉर्मली यहाँ से ऐसे मोबाइल डेटा इसके लिए बंद कर सकते हो, वाईफाई डेटा बंद कर सकते हो, बैकग्राउंड डेटा बंद कर सकते हो, है ना। अब रही बात, आपके मन में एक चीज़ और आ रहा होगा कि हम इस मोबाइल में जैसे कि डेटा यूजेज की जब भी बात आती है तो यहाँ पे बात आ जाता है कि आप किस तरह से अपने मोबाइल में डेटा लिमिट सेट कर सकते हो। तो उसके लिए अलग से वीडियो बना रखी है, आई बटन में प्लेलिस्ट मिल जाएगा, तो उस पर जाके देख सकते हैं। जनरली मैं बस आपको ये समझा रहा था कि किसी भी ऐप के लिए आप किस तरह से नेट को परमिशन अलाउड कर सकते हैं, डिजेबल कर सकते हैं। ओके, बाकी डिटेल वीडियो बना रखी है, प्लेलिस्ट से देख लीजिएगा। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।